हम तो लगातार देश की उन्नति, देश को विश्वगुरु बनाने की बात करते हैं और उनके डिक्शनरी में विश्वगुरु की बात ही नहीं है कहीं। हम सनातन की बात करते हैं, वो सनातन को गाली दिलवाते हैं। ये लोग बिल्कुल परिवारवादी लोग हैं। जितने जो घमंडिया गठबंधन में लोग हैं, बड़ा है भारत में विकास की बात हो रही है, चंद्रयान पर हम पहुंचे हैं, सूरज पर चले हैं, कहाँ थे ये लोग? ये तो जमीन पर चलने लायक भी नहीं रहने दिए थे लोगों को।
नमस्कार, मेरा नाम सदन जड़, आप देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ बातचीत करने के लिए भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता Rakesh Kumar Singh हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है ek news24 पर। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी का एक बयान है, उन्होंने कहा कि भाजपा और कांग्रेस की विचारधारा में बहुत फर्क है और तुलना की।
स्वाभाविक रूप से भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवाद की बात करती है, कांग्रेस परिवारवाद की बात करती है। स्वाभाविक है, फर्क तो रहेगा ही। हम सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं, वो परिवार की बात करते हैं, फर्क तो होगा ही। हम गांव, गरीब, किसान, मजदूर की बात करते हैं, वो परिवार की बात करते हैं, तो फर्क तो होगा। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में आसमान जमीन का अंतर है, दोनों के विचार अलग अलग है, बिल्कुल विपरीत है। हम तो लगातार देश की उन्नति, देश को विश्वगुरु बनाने की बात करते हैं और उनके डिक्शनरी में विश्वगुरु की बात ही नहीं है कहीं। हम सनातन की बात करते हैं, वो सनातन को गाली दिलवाते हैं। हम महिलाओं के आरक्षण की बात करते हैं, वो महिलाओं के आरक्षण के समर्थक मजबूरन समर्थन कर रहे हैं, समर्थक नहीं हैं। ये लोग बिल्कुल परिवारवादी लोग हैं। जितने जो घमंडिया गठबंधन में लोग हैं वो सभी के सभी परिवारवादी हैं और हम लोग राष्ट्रवाद की बात करते हैं, तो इनको तकलीफ तो होगा ही। देश की राजनीति में या तो उनके परिवार के लोगों ने शासन किया या उनके परिवार ने जिसको नॉमिनेट किया वही चलाया। मैक्सिमम समय उनकी परिवार के लोग ने ही कांग्रेस को चलाया और देश को चलाया। तो ऐसी पार्टी के नेता हैं राहुल गांधी जी।
उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस की लड़ाई सिर्फ भाजपा से नहीं है, भाजपा और आरएसएस दोनों से है।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, देश में घटना दुर्घटना कोई भी होती है, सबसे पहले उसके कार्यकर्ता, उसके स्वयंसेवक वहाँ पहुँचते हैं। आप पिछले दिनों देखे होंगे, पिछले वर्ष रेल दुर्घटना हुआ था उड़ीसा में, आप देखे होंगे सबसे पहले संघ के स्वयंसेवक वहाँ पहुँच गए। उनको राजनीति से मतलब नहीं है, उनको सियासी विवाद से मतलब नहीं है, उनको मतलब है समाज सेवा से, राष्ट्र सेवा से। तो राष्ट्र सेवा का स्वाभाविक है, जो राष्ट्र सेवा करेगा उनसे इनको तकलीफ होगा।
क्योंकि इन लोगों को राष्ट्र के सेवा से मतलब नहीं है। इनको जब भारत की बात होती है तो चाइना के समर्थन में बोलते हैं, जब देश की बात होती है, जब देश में G20 चल रहा था, विदेश में भाग के और देश के खिलाफ विस्मरण कर रहे थे, तो इनको तो पता ही नहीं है, प्रधानमंत्री के खिलाफ उलूल जुलूल बोल रहे थे, तो इनको पता ही नहीं है कि देश क्या है, राष्ट्र क्या है, समाज क्या है। ये इन सब चीज़ से इनको भेंट कभी हो तब तो। ये तो सोना के चम्मच लेके आए हैं पृथ्वी पर, इनको क्या पता है गरीबी क्या होता है, समाज क्या है, राष्ट्र क्या है। ये सब चीज़ से इनको कोई लेना देना नहीं है। संघ के बारे में इनको क्या पता होगा, ये कभी पढ़े होंगे तब तो, हमारे आपके जैसे समाज से के बीच से आते तब तो। ये तो राजमहल में जन्म लिए हैं, इनको गरीबी को क्या जानने हैं।
एक ये भी कहा कि ओबीसी की सरकार नहीं है ये, और ये आदिवासी की बात नहीं करते हैं, बस ध्यान भटकाने के लिए ये कुछ से कुछ करते रहते हैं देश में।
जब सत्ता में थे, बरसों सत्ता में थे, कभी ओबीसी की चिंता हुई, कभी SC ST की चिंता हुई, आदिवासियों की चिंता किया, किसकी चिंता किया? 50 साल में, 70 साल में देश को क्या हाल में लेके गए हैं। 10 वर्षों से लगातार नरेंद्र मोदी जी काम कर रहे हैं इस देश में, और देश विकास की ओर बढ़ चुका है, देश फिर से विश्व गुरु बनने की ओर बढ़ चुका है। G20 की बैठक ने साबित कर दिया कि भारत का सम्मान किस प्रकार बढ़ा है, भारत का स्वाभिमान किस प्रकार बढ़ा है, भारत के लोग सर ऊंचा ऊंचा करके पूरे विश्व में घूम रहे हैं। हमारे सेना के सर को काट के ले जाता था पाकिस्तान जैसे देश के सैनिक, आज चाइना के सैनिक को भारत की सेना गर्दन ममोड़ के फेंक दे रही है। ये भारत का मनोबल बढ़ा है, भारत की सेना का मनोबल बढ़ा है, भारत के लोगों का मनोबल उत्साह बढ़ा है। भारत में विकास की बात हो रही है, चंद्रयान पर हम पहुंचे हैं, सूरज पर चले हैं। कहाँ थे ये लोग? ये तो जमीन पर चलने लायक भी नहीं रहने दिए थे लोगों को। क्या किया 50 साल में? 50 वर्षों तक इस देश को लूटने का काम किया। नरेंद्र मोदी जब से आए हैं, सबका साथ सबका विकास की बात कर रहे हैं, सबका प्रयास से सबके विकास की बात कर रहे हैं, देश को परम वैभव पर ले जाना चाहते हैं। ये तो परिवारवादी लोग हैं, इनको तो सब कुछ परिवार में चाहिए, तो ये परिवार के विकास की बात करते हैं, हम लोग देश के विकास की बात करते हैं।
आप सुन रहे थे भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता राकेश कुमार सिंह को आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। सत्ता के हुक्मरानों के हिस्सों से कुछ सवाल जवाब हुए, बाकी सिलसिला चलता रहेगा। अब आपकी बारी है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और देखते रहिए ek news 24। मेरे सहयोगी पिंटू के साथ मैं सदनजी, पटना।